हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपके साथ नमृता शर्मा बॉलिवूड अभी नेता सोनो सूद जो जरुवतमन्द लोग हैं जो गरीब लोग हैं उनके लिए मसीहा के तौर पर सामने आ रही हैं और एक के बाद एक एक्जाम्पल सेट कर रही हैं देखिए बहुत सारे लोगों क की वो अब तक मदद कर चुके हैं सोशल मीडिया पर जिन लोगों की मदद हुई है वो सोनो सूद का शुक्रिया अदा करते हुए नहीं ठक रही हैं और अब सोनो सूद ने एक अपने ऐसे ही फैन की मदद की है जो पिछले 12 साल से एक बिमारी से जूज रहा था और उसका इ शुक्रिया की वो लगातार हमारे संपर्क में रहे ओपरेशन के बाद भी वो बात करते रहे जैसे ही सोनो सूद को ये खबर मिली कि उनका एक फैन जिसकी वो मदद करना चाहते थे उसकी मदद हो गई है और जिस तरीके से वो चीजे चाह रहे थे वो हो गई है यानि कि वो इलाज चा रहे थे और वो हो गया है तो उसको लेकर सोनो सूद भी काफी भावुक हो गए और जैसे ही उनको ये हेल्थ अपडेट मिला तो उनकी जो खुशी थी उसका इजहार उन्होंने भी सोशल मीडिया पर ही किया सोनो सूद ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा ये आज की सबसे बहतरीन खबर है 12 साल का दर्द 11 घंटे में ठीक कर दिया गया तो जैसे ही सोनो सूद ने ट्वीट किया ये ट्वीट वाइरल होने लगा सोशल मीडिया पर उनके इस ट्वीट को ज्यादा से ज्यादा शेयर किया जाने लगा और लोग सोनो सूद की एक बार फिर से सरहाना करने लगे और उनको दुआई देने लगे वैसे आपको बता दे ऐसा पहली बार नहीं है जब सोनो सूद ने किसी की इस तरह से मदद की हो आप ये देख लीजिए सोनो सूद को लेकर लोगों में इतनी दिवानगी है कि उनको अब असल जिंदगी का हीरो बताय जा रहा है और इसके अलावा अभी हाल ही में आपको याद होगा कि बिहार से मुंबई तक का सफर एक शक्स ने साइकल से तै किया था वो शक्स सोनो सूद से मिलने के लिए पहुंचा था यही दिवानगी है सोनो सूद की ओडियंस के बीच में फैंस की बीच में क्यूंकि जिस तरीके से पूरे कोरोना काल में वो लोगों की मदद के लिए आ गया रही है वो वाकई में हर किसी को आकरशित कर रहा है और वाकई में ये सोनो सूद के जो काम है वो काबिले तारीफ है इस पूरी खबर को लेकर आपकी राय हमें जरूर बताईएगा